Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं 7 Projects के Episode 6 का hindi explanation आप लोगों से शेयर करूंगी। इस episode का नाम है वर्सेस लव और ये love story है phupha और Tonnam की। तो चलिए let's get started. Episode की शुरुआत में एक एग्जामिनेशन हॉल दिखाया जाता है। phupha एक लड़के को चीटिंग करता हुआ देख लेता है। वो टीचर को जाके बोलता है तो टीचर बोलते हैं, अगर तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है तो मैं रपिपत को पनिश नहीं कर सकता। phupha बोलता है, क्या आप सोच रहे हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? मैंने सच में उसे देखा है चीटिंग करता हुआ। रपिपत एक चीटर है। वो एग्जाम के समय आंसर देख रहा था जो वो टेबल के नीचे रखा था। टीचर बोलते हैं, तुम बिना कोई सबूत के अपने फ्रेंड को दोषी नहीं बना सकते। मैं समझ सकता हूँ कि तुम दोनों टॉप स्टूडेंट हो। ये बहुत आसान रास्ता है उसे हराने का, लेकिन ये सही रास्ता नहीं है। phupha बोलता है, क्या आपको लगता है मैं इस टाइप का लड़का हूँ? टीचर बोलते हैं, मैंने इस तरह से नहीं कहा था, लेकिन रपिपत जैसे स्मार्ट स्टूडेंट को ये करने की कोई कारण नहीं है। वो स्कूल डायरेक्टर का भतीजा है, वो एक अच्छा स्टूडेंट है, वो हमेशा स्कूल एक्टिविटीज में भाग लेता है, तो वो ऐसा क्यों करेगा? phupha बोलता है, मेरे पास कहने के लिए और कुछ नहीं है, अगर आप ऐसा कहेंगे तो। और वो वहाँ से चला जाता है। वो टीचर्स रूम से बाहर निकलता है तो सब उसकी तरफ देख रहे होते हैं। एक लड़की बोलती है, मुझे यकीन है उसके पास फी को हराने का कोई तरीका नहीं है, इसीलिए उसने ऐसा किया। और एक लड़की बोलती है, वो कैसे उसे हरा सकता है, मेरा फी परफेक्ट है, वो गुड लुकिंग है और वो स्कूल डायरेक्टर का भतीजा है, उन लोगों का कोई तुलना ही नहीं है। उसका ग्रेड फी के साथ सिमिलर है क्योंकि शायद उसने चीटिंग किया है, ठीक वैसे ही जैसे उसने ये कहानी बनाई। और phupha ये सब सुन रहा होता है। फिर सीन चेंज होता है। दो जुड़वा भाई बहन को दिखाया जाता है, Tonnam और तोनखाओ। तोनखाओ Tonnam को स्कूल जाने के लिए बुला रही होती है। Tonnam आता है और बोलता है, क्या तुम मुझे पहले दिन से ही ऐसे डांटोगे जैसे तुम मेरी माँ हो? और वो तोनखाओ के बालों को मेसी करने लगता है। तोनखाओ बोलती है, मैं मॉम को बोल दूंगी। और वो दोनों लड़ाई करते हुए स्कूल पहुंचते हैं। तोनखाओ बोलती है, ये स्कूल काफी बड़ा है। Tonnam बोलता है, ऑब्वियसली हमारे पुराने स्कूल की तुलना में ट्यूशन फीस भी बहुत ज्यादा है। अगर मुझे scholarship नहीं मिला होता तो हम इस स्कूल में नहीं आ पाते। तोनखाओ बोलती है, अगर मुझे scholarship मिली होती तो मॉम को मेरी ट्यूशन के लिए इतना पैसा खर्च करना नहीं पड़ता। Tonnam बोलता है, मैंने तुम्हें कहा था इस बारे में चिंता ना करने के लिए, बस अच्छे से पढ़ाई करके उन्हें चुका दो, समझे? फिर Tonnam वॉशरूम में जाता है। वहाँ पे फर्स्ट टाइम वो फूफा को देखता है। वो एक स्टूडेंट को मारा और वहाँ से चला गया। Tonnam जाके उस स्टूडेंट से पूछता है, क्या तुम ठीक हो? एक दूसरा स्टूडेंट उस स्टूडेंट को बोलता है, तुम्हारा लक इतना खराब क्यों है कि तुम फूफा के रास्ते में आ गए? Tonnam बोलता है, फूफा? उसका नाम फूफा है? वो स्टूडेंट बोलता है, हाँ। Tonnam बोलता है, तुम लोग उससे इतना डरते क्यों हो? मेरी बात सुनो, अगर कोई फिर से तुमको ऐसे पीछे धकेलता है तो तुमको फाइट करना होगा। वो स्टूडेंट बोलता है, किसकी इतनी हिम्मत है कि उससे लड़ेगा? मैं तो उससे नजर भी नहीं मिला सकता। Tonnam बोलता है, वो जो भी हो हम सब एक ही है। वो स्टूडेंट बोलता है, तुम यहाँ नए आए हो है ना? Tonnam बोलता है, हाँ। वो स्टूडेंट बोलता है, मैं यही सोच रहा था, तुम जान जाओगे क्यों कोई फूफा के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहता, हमें अभी जाना चाहिए। और वो स्टूडेंट्स वहाँ से चले जाते हैं। फिर क्लासरूम का सीन दिखाया जाता है। टीचर क्लास में आते हैं। फूफा क्लास में सो रहा होता है। टीचर पीम को बोलते हैं उसे उठाने के लिए। फिर वो फूफा को उठाता है। टीचर बोलते हैं, अब तुम हाई स्कूल में हो मिस्टर चायापत, क्लास में ध्यान लगाओ, तुम्हें यूनिवर्सिटी में एंटर करने के लिए अच्छे ग्रेड्स चाहिए। फिर टीचर Tonnam को क्लास में बुलाते हैं। Tonnam क्लास में आता है और अपना इंट्रोडक्शन देता है। टीचर बोलते हैं, अपने फ्रेंड्स को बोलना मत भूलना कि तुम एक scholarship स्टूडेंट हो। फिर टीचर Tonnam को क्लास का लीडर बना देती है क्योंकि वो एक scholarship स्टूडेंट है और उसके अच्छे ग्रेड्स है। फिर फूफा बोलता है, नॉर्मली एक लीडर चुनने के लिए वोट करना पड़ता है। टीचर बोलते हैं, लेकिन मुझे लगता है Tonnam लीडर बनने के लिए सबसे उपयुक्त है, तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है चायापत? फिर टीचर Tonnam को पीम के पास वाले सीट पे जाके बैठने के लिए बोलते हैं जो कि फूफा के एकदम सामने है। Tonnam बैठने जाता है तो फूफा उसका चेयर लात मार के फेंक देता है और बोलता है, प्लीज सिट। Tonnam उसके तरफ बढ़ता है तो पीम उसे रोक देता है। फिर वो Tonnam को बोलता है, उसे इग्नोर करो, वो ऐसा ही है। बाय द वे मेरा नाम पीम है, हमारे स्कूल में स्वागत है नए दोस्त, और हक करता है। और फूफा ये सब देख रहा होता है। फिर वो दोनों लंच टाइम पे कैंटीन में जाते हैं। Tonnam वहाँ तोनखाओ को देखता है और वहाँ जा रहा होता है। तभी फूफा वहाँ पे आता है और वो तोनखाओ से पूछता है, क्या तुम तोनखाओ हो? ये देख के Tonnam वहाँ पे दौड़ के आता है और बोलता है, तुम कहाँ जा रही हो? तुमने अभी तक खाना खत्म नहीं किया, पहले हमारे साथ खाओ। अगर कोई तुम्हें कहे कि कहीं और जाके बैठो तो उसे बोल दो कि ये हमारा स्कूल है, ये स्कूल का कैफेटेरिया है, उसका प्राइवेट स्पेस नहीं। तोनखाओ बोलती है, Tonnam तुम क्या बोल रहे हो? किसी ने मुझसे नहीं कहा कहीं और जाके बैठने के लिए। Tonnam बोलता है, तो फिर इसका क्या? तोनखाओ बोलती है, ये मुझे मेरा वॉलेट लौटाने आया है। तब Tonnam थोड़ा एम्बेरस हो जाता है। फूफा बोलता है, तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है न्यू किड, क्या तुम चीजें इमेजिन कर रहे हो? और मुस्कुरा के वहाँ से चला जाता है। फिर पीम कहता है कि मैं तुम्हें बताना भूल गया, हो सकता है कि फूफा एक बुरा लड़का है लेकिन वो लड़कियों के साथ कभी बुरा बर्ताव नहीं करता। तोनखाओ बोलती है, तुम दोनों के बीच में क्या हुआ है, तुम उस पे इतना गुस्सा क्यों हो? Tonnam बोलता है, भूल जाओ उसे। तभी रूंग बोलती है, ये लोग कौन हैं? तुम इन्हें भी जानती हो? तोनहा उन लोगों को इंट्रोड्यूस करती है। फिर वो लोग खाना खाने बैठते हैं। तोनखा Tonnam को बोलती है, तुमने जो किया वो ठीक नहीं था। Tonnam बोलता है, क्या तुम मेरी माँ हो? फिर Tonnam को उसके बेडरूम में पढ़ाई करता हुआ दिखाया जाता है। तोनखा वहाँ पे आती है और उसे घूर रही होती है। तोनखा बोलता है, तुम ऐसे घूर क्यों रहे हो? ये क्या है? तोनखा बोलती है, दोपहर को क्या हुआ था? क्या उसने तुम्हारे साथ कुछ किया? Tonnam सोच रहा होता है तो तोनखा फिर से बोलती है, मैं जानती हूँ कि तुम एक नेक इंसान हो, लेकिन मैंने कभी तुम्हें ऐसे गुस्से में नहीं देखी। Tonnam बोलता है, वो सिर्फ एक मिसअंडरस्टैंडिंग था, मैं जानती हूँ तुम झूठ बोल रहे हो। Tonnam बोलता है, फाइन, मैंने फूफा को देखा था दूसरे स्टूडेंट को धक्का देते हुए, मुझे वो पसंद नहीं है। मैंने जब देखा कि वो तुम्हारी तरफ जा रहा है तो मुझे लगा वो तुम्हें परेशान करेगा। तोनखाओ बोलती है, लेकिन मुझे लगता है फूफा इतना बुरा नहीं है। Tonnam बोलता है, तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है? तोनखाओ बोलती है, अगर वो बुरा इंसान होता तो वो मेरी वॉलेट लौटाने की कष्ट क्यों करता? वो भी दूसरों की तरह इग्नोर कर सकता था। कभी किसी को इतनी जल्दी जज मत करो। मुझे लगता है उसने बहुत कुछ सहा है, इसीलिए वो ऐसा हो गया। फिर वो चले जाने लगती है तो Tonnam कहता है, अपना होमवर्क खत्म करके सीधा बेड पे जाना, समझे? तोनखाओ यस डैड बोल के वहाँ से चली जाती है। फिर अगले दिन क्लासरूम का सीन दिखाया जाता है। फूफा क्लास में सो रहा होता है। टीचर बोलती है, सब मुझे अपने ग्रुप मेंबर्स के नाम का लिस्ट दो। फिर टीचर फूफा को कहती है, क्या तुम्हें इस सब्जेक्ट में ग्रेड चाहिए? उठो अभी। Tonnam बोलता है, मैं उसे उठाता हूँ। फिर वो फूफा को उठाता है। फिर टीचर बोलती है, कब तुम फिर से पहले जैसा अच्छा स्टूडेंट बनोगे? मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारे साथ हुआ क्या है। फूफा बोलता है, क्या ये क्लास खत्म हो गया? तो फिर मैं भी जाता हूँ, थैंक यू टीचर. टीचर बोलती है, रुको, तुम्हारा अभी तक कोई ग्रुप नहीं है, क्या तुम्हें इसके लिए ग्रेड्स चाहिए? फूफा बोलता है, ठीक है, मैं ये अकेला कर सकता हूँ। टीचर पीम से कहते हैं फूफा को अपने ग्रुप में लेने के लिए। पीम बोलता है, मैं क्यों? टीचर बोलती है, क्योंकि मैं बोल रही हूँ। Tonnam कहता है, ठीक है, वो मेरे ग्रुप में रह सकता है। फिर अगले सीन में दिखाया जाता है पीम Tonnam से पूछता है, तुम क्या सच में फूफा को अपने ग्रुप में लिए? Tonnam बोलता है, वो अकेला है, मुझे नहीं लगता कि वो अकेले पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकता है। पीम कहता है, उसके जैसा इंसान अगर सोचेगा कि वो कर सकता है तो वो कर सकता है। क्या तुम जानते हो कोई फूफा और फी पहले टॉप स्टूडेंट्स थे और वो एकेडमिक कॉम्पिटिशन्स में स्कूल को रिप्रेजेंट भी करता था। पहले वो एक अच्छा स्टूडेंट था तुम्हारे जैसा, फिर वो अचानक बदल गया। उसने क्लास में ध्यान लगाना बंद कर दिया। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ग्रुप वर्क हो या इंडिविजुअल वर्क, सब उससे टायर्ड हो गए हैं कि वो ऐसा है, इसीलिए कोई उसे ग्रुप में नहीं लेना चाहता। Tonnam बोलता है, उसके साथ एक्चुअली हुआ क्या था? टीम बोलता है, मैं ठीक से नहीं जानता, लेकिन सुना है कि फूफा फी को हराना चाहता था, इसलिए उसने ये कहानी बनाई कि फी एग्जाम में चीटिंग करता है। Tonnam बोलता है, सच में? पीम बोलता है, हाँ, लेकिन टीचर ने उसकी बात का विश्वास नहीं किया। कोई सोच भी नहीं सकता कि वो ऐसा स्टूपिड हरकत करेगा। इस घटना को बहुत दिन हो गए।
लेकिन मुझे लगता है उसी की वजह से वो ऐसा हो गया। फिर वो लोग ग्रुप प्रोजेक्ट के बारे में बात कर रहे होते हैं और Tonnam पीम को बोलता है फूफा को बोल देने के लिए और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। फिर पीम Tonnam से पूछता है, तुम तोनखाओ से नहीं मिलोगे? Tonnam बोलता है हाँ मैं उसे कॉल करता हूँ। और वो तोनखाओ को कॉल करता है और बोलता है, तुम कहाँ हो? तोनखाओ बोलती है, तुम्हारे पीछे। और उसके साथ रुंग भी होती है। तोनखाओ रुंग से पूछता है, तुम घर कैसे जाओगे? रुंग बोलती है, मेरा भाई आएगा मुझे लेने के लिए। पीम बोलता है, तुम लोग चले जाओ, मैं उसे कंपनी दूंगा। तोनखाओ बोलती है, तो फिर रुंग का ध्यान रखना। और तोनखाओ Tonnam के साथ वहाँ से चली जाती है। फिर सीन चेंज होता है। Tonnam ग्राउंड में आके पीम को मैसेज करता है, पूछता है वो कहाँ है। पीम रिप्लाई करता है कि उसे लेट होगा। फिर Tonnam मैसेज करता है कि फूफा से भी पूछ लो, वो भी अब तक नहीं आया। पीम रिप्लाई करता है कि कल से वो मेरे मैसेज का रिप्लाई नहीं दे रहा है और उसे कॉल कर लो, तब तक मैं आ रहा हूँ, और उसको नंबर सेंड करता है। Tonnam फूफा को कॉल करता है लेकिन वो पिक नहीं करता। फिर Tonnam कुछ दूर जाके देखता है फूफा का फी और उसके फ्रेंड्स के साथ झगड़ा हो रहा है। Tonnam ये देख के बोलता है, तुम क्या कर रहे हो, तुम लोग अभी भी स्कूल में हो। फी बोलता है, तो क्या हुआ न्यू किड। Tonnam बोलता है, मैं टीचर को बोल दूंगा अगर तुम लोग नहीं रुके। फी हंसता है और बोलता है, क्या कहा तुमने, टीचर को बोल दोगे? अगर तुम टीचर को बोलना चाहते हो तो बोल सकते हो। फूफा फी से बोलता है, क्या तुम बातें करना बंद करोगे, जल्दी करो। एक्चुअली फी और उसके फ्रेंड्स फूफा को मारने के लिए आए हैं। फी फूफा को पंच मारता है। Tonnam उसे रोकने जाता है तो फी उसे भी पंच मारता है और बोलता है, तुम अपना नाक क्यों घुसा रहे हो। और वो लोग उन दोनों को मारने लगते हैं। फूफा किसी भी तरह से Tonnam को लेके वहाँ से भाग जाता है। फिर फूफा Tonnam को बोलता है, तुमने इंटरफेयर क्यों किया? Tonnam बोलता है, क्यों ना करूँ। फूफा बोलता है, इससे तुम्हें कुछ लेना देना नहीं है। Tonnam बोलता है, लेना देना है, तुम मुसीबत में पड़ रहे हो और कुछ करते नहीं हो, मैं तुम्हें कैसे जाने दूं? फूफा बोलता है, तुम यही चाहते हो है ना, तुम मुझे परेशान करना बंद कर दोगे अगर मैं कुछ करूंगा, राइट? Tonnam बोलता है हाँ। फूफा बोलता है, तुम्हें अपना वादा रखना होगा। Tonnam बोलता है, तुम सिर्फ अपने से कमजोर के ऊपर चढ़ सकते हो। ये सुन के फूफा बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है, तुम्हारा क्या, तुम्हें लगता है तुम मुझसे बेहतर हो, तुम भी क्यों परेशान कर रहे हो? Tonnam बोलता है, क्योंकि तुम बेकार हो, तुम फी जैसे किसी के खिलाफ क्यों नहीं जाते? फूफा बोलता है, क्योंकि मैं उससे किसी भी हालत में हार जाऊंगा। तभी वहाँ पे पीम आता है और पूछता है, क्या हुआ? फूफा वहाँ से चला जाता है और Tonnam भी। फिर फी उन दोनों के पीछे भागने लगता है। फिर फूफा घर पहुँचता है तो उसका फादर उससे बोलते हैं, तुम फाइनली आ गए। वो वहाँ से जाने लगता है तो वो बोलते हैं, रुको, तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ? फूफा बोलता है, छोटी सी लड़ाई हो गई। उसका फादर बोलता है, फिर से क्यों तुम हमेशा परेशानी में पड़ते हो, अपने भाई की तरह अच्छे बनो, तुम अगर ऐसे रहोगे तो कभी भी किसी से अच्छे नहीं बन सकते। फूफा बोलता है, आप सही कह रहे हैं, मैं कभी अच्छा नहीं बन सकता, और वहाँ से चला जाता है। उसका फादर बोलता है, मैंने अभी तक बात खत्म नहीं किया था। फिर Tonnam को दिखाया जाता है, वो पीम को कॉल करता है और बोलता है, क्या तुम मुझे उस फूफा के बारे में बता सकते हो जो एकेडमिक कंपटीशंस में स्कूल का रिप्रेजेंटेटिव था? पीम बोलता है, इसके बारे में मैं ज्यादा नहीं जानता, मैं जितना जानता हूँ उतना तुम्हें बता चुका हूँ। Tonnam बोलता है, तुम मुझे परेशान क्यों कर रहे हो? पीम बोलता है, तुम जानना क्यों चाहते हो? Tonnam बोलता है, कुछ नहीं, ऐसे ही, और वो कॉल कट कर देता है। फिर वो स्कूल के वेबसाइट से फी के बारे में पता लगाने की कोशिश करता है। तभी तोनखा वहाँ पे आ जाती है। वो कहती है, ये तो फी है, ये हमारे क्लास में है। Tonnam कहता है, वो कैसा है? तोनखाओ कहती है, अच्छा है, स्मार्ट है, वो हमेशा टॉप स्टूडेंट रहा है। जहाँ तक मैं जानती हूँ उसने पिछले साल आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट का अवार्ड भी जीता था। इससे ज्यादा मैं नहीं जानती, मैंने ये सब अपने फ्रेंड से सुना है। और वो वहाँ से चली जाती है। फिर फी को वॉशरूम में एक चिट फेंकता हुआ दिखाया जाता है। एक लड़का वो देख लेता है तो फी उसे कहता है, तुमने क्या देखा? वो लड़का बोलता है, कुछ नहीं। फी उसको पैसा देता है और बोलता है इसके बारे में किसी से नहीं कहने के लिए। और Tonnam ये सब चुपके से सुन रहा और वीडियो कर रहा होता है। फिर वो वहाँ से चले जाने के बाद Tonnam डस्टबिन से वो चिट निकालता है और वो टीचर को जाके ये सब दिखाता है। टीचर बोलते हैं, तुम्हें ये क्लिप कहाँ से मिली? Tonnam बोलता है, ये मैंने रिकॉर्ड किया, मैंने ये अपनी आंखों से देखा। और वो चिट टीचर को देता है। टीचर बोलते हैं, तुम अब जाओ, ये सब मैं देख लूंगा। Tonnam बोलता है, आप उसके साथ क्या करेंगे? आप उसे पनिश करेंगे, है ना? टीचर बोलते हैं, तुम जानते हो ना कि रपीपत स्कूल डायरेक्टर का भतीजा है? क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे साथ क्या हो सकता है अगर सबको इसके बारे में पता चल गया? Tonnam बोलता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो स्कूल डायरेक्टर का भतीजा है या नहीं, उसे फिर भी पनिशमेंट मिलनी चाहिए। टीचर बोलता है, हर नियम का एक्सेप्शन भी होता है, तुम जा सकते हो, मैं ये देख लूंगा। Tonnam जाने लगता है तो देखता है टीचर वो चिट डस्टबिन में फेंक देता है। उसके बाद Tonnam परेशान हो जाता है। वो सोचता है कि क्या करे, फिर उसे रास्ता मिल जाता है। वो उस वीडियो क्लिप को सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देता है और कैप्शन में लिखता है, टीचर कोई चीटिंग कर रहा है। फिर पीम उसे कॉल करता है और बोलता है, इसकी वजह से तुम्हें बड़ा प्रॉब्लम होगा क्योंकि फी स्कूल प्रेसिडेंट का भतीजा है। Tonnam बोलता है, अगर टीचर उसे पनिशमेंट नहीं देंगे तो मैं खुद उसे पनिशमेंट दूंगा। पीम बोलता है, तुम प्रॉब्लम को बुला रहे हो। Tonnam बोलता है, मुझे सोना है, और कॉल कट कर देता है। फिर अगले दिन स्कूल में हर कोई Tonnam को घूर रहा होता है। तोनखाओ बोलती है, क्योंकि तुम जस्टिस से बहुत प्यार करते हो, अब हर कोई तुम्हारी तरफ देख रहा है। Tonnam बोलता है, न्याय प्रॉब्लम का कारण नहीं है, लेकिन अन्याय है, और अगर हम इसके लिए कुछ नहीं करेंगे तो सिस्टम कभी चेंज नहीं होगा। तभी अनाउंसमेंट होता है कि Tonnam को डायरेक्टर के ऑफिस में बुलाया जा रहा है। तोनखाओ बोलती है, गुड लक, न्याय के लिए लड़ना। फिर डायरेक्टर का रूम दिखाया जाता है। डायरेक्टर बोलते हैं, तुम क्या सोच रहे थे? Tonnam बोलता है, मैं सिर्फ चीटर को पनिश करना चाहता हूँ। डायरेक्टर बोलते हैं, तुम जानते हो कि ये स्कूल की रेपुटेशन को बर्बाद कर देगा और फिर भी तुमने ऐसा किया। रविपत एक बहुत अच्छा स्टूडेंट है, उसने हमारे स्कूल का अच्छा रेपुटेशन बनाया है। Tonnam बोलता है, और वो आपका भतीजा भी है, है ना? डायरेक्टर बोलता है, ये बात नहीं है। Tonnam बोलता है, तो क्या बात है? उसने एग्जाम में चीटिंग किया, आप ये कैसे कर सकते हैं कि उसने पहले ऐसा नहीं किया था? डायरेक्टर बोलते हैं, मैं नहीं जानता तुम ये सब क्यों कर रहे हो, लेकिन क्योंकि तुम एक scholarship स्टूडेंट हो तो स्कूल की रेपुटेशन मेंटेन करना तुम्हारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसे बर्बाद मत करो। Tonnam बोलता है, इसे कौन बर्बाद कर रहा है, मैं या आपका भतीजा? डायरेक्टर बोलते हैं, मैं तुमसे और बात नहीं करना चाहता, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम वो क्लिप डिलीट कर दो, नहीं तो मैं तुम्हारा scholarship ले लूँगा। Tonnam बोलता है, मुझे लगता है कि बहुत देर हो गया है, सोशल मीडिया पे न्यूज़ बहुत जल्दी स्प्रेड होता है, सब शायद इसे देख चुके हैं। डायरेक्टर बोलते हैं, क्या तुम इसे ऐसा बनाना चाहते हो? Tonnam बोलता है, ये आपके ऊपर है, लेकिन सच कभी नहीं मरता। और Tonnam वहाँ से चला जाता है। वो डायरेक्टर के रूम से बाहर निकलता है तो वहाँ पे फी आता है और बोलता है, तुम सोचते हो कि तुम मुझसे बेहतर हो, और उसे एक पंच मारता है। Tonnam बोलता है, मैं एग्जाम में चीटिंग नहीं करता हूँ, और Tonnam फी को एक पंच मारता है और उन दोनों की लड़ाई शुरू हो जाती है। फिर पीम फूफा को देखता है और उसके पास आके बोलता है, क्या तुमने Tonnam को देखा? फूफा बोलता है, नहीं। फिर एक लड़का आके बोलता है कि फी उस नए लड़के के साथ फाइट कर रहा है और वो दोनों भाग के वहाँ पे जाते हैं। फूफा उन दोनों को छुड़ाता है। Tonnam फूफा से बोलता है, सबको बोलो कि वो एक चीटर है। फूफा बोलता है, तुम कर क्या रहे हो Tonnam, और उसे लेके वहाँ से चला जाता है। वो उसे फर्स्ट एड कराने के लिए लाया हुआ है। पीम पानी लेने चला जाता है और फूफा Tonnam को दवाई लगा रहा होता है। फिर फूफा Tonnam को सॉरी बोलता है। Tonnam हंस देता है और बोलता है, मुझे पता नहीं था कि तुम ये वर्ड भी बोल सकते हो। फूफा बोलता है, हम्म, तुम्हें कैसे पता होगा कि मेरे साथ क्या हुआ था? Tonnam बोलता है, ये बड़ी बात नहीं है कि मैं ये कैसे जानूंगा, बल्कि ये कि तुमने कुछ क्यों नहीं कहा। तुमने उसे अपना फायदा उठाने दिया और तुम अन्याय देख के चुप रहोगे तो उसका मतलब है कि तुम इनडायरेक्टली उसे सपोर्ट कर रहे हो। क्या इसी की वजह से तुम चेंज हो गए हो? फूफा बोलता है, मुझे लगता है कि अच्छा इंसान बन के कोई फायदा नहीं अगर तुम अन्याय के खिलाफ नहीं लड़ सकते। Tonnam बोलता है, ले, लेकिन ये तुम्हारे अपने भले के लिए है और अपने पेरेंट्स के गर्व के लिए भी। फूफा बोलता है, मेरे पेरेंट्स वो मेरा परवाह नहीं करते, चाहे मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ, मैं कभी भी अपने बड़े भाई जैसा अच्छा नहीं बन सकता। Tonnam बोलता है, तुम अपने भाई की तरह क्यों बनोगे? हम खुद का सबसे अच्छा वर्जन बन सकते हैं। तुम ऐसा सोचते हो इसीलिए तुम ऐसा बन गए हो, तुम दूसरों को तुमसे नफरत कराते हो। फिर फूफा बोलता है, तुम मुझसे क्या करने के लिए उम्मीद करते हो? न्याय की मांग? क्या तुम्हें लगता है कि हमारे देश में न्याय मौजूद है? Tonnam बोलता है, तुम्हें फाइट करना होगा, मरते दम तक। अगर तुम इसके बदले में कुछ रिटर्न ना पाओ, लेकिन फिर भी तुम्हें सही के लिए लड़ना होगा, जैसा मैंने तुम्हारे लिए फाइट किया, मैंने इसके लिए अपनी scholarship खो दिया। तभी फूफा इमोशनल हो जाता है और Tonnam को हग कर लेता है। Tonnam थोड़ा शॉक्ड हो जाता है और फिर पूछता है क्या हुआ? फूफा बोलता है thank you. Tonnam बोलता है it's okay, at least मैंने उसके फेस में एक पंच मारा तुम्हारे लिए। क्या तुम मुझे एक चीज प्रॉमिस करोगे? फूफा बोलता है क्या? Tonnam बोलता है तुम्हें अच्छे से पढ़ाई करना होगा, वो बनना होगा जो तुम हुआ करते थे। खुद के टैलेंट को वेस्ट करना शर्म की बात है, क्यों तुम ऐसा करोगे? फूफा बोलता है ओके, मैं प्रॉमिस करता हूँ। Tonnam बोलता है तुम मुझे छोड़ोगे कब? फिर वहाँ पे पीम आता है और उनके ये रोमांटिक मूड का दी एंड हो जाता है। पीम उन दोनों को टीज करता है और बोलता है तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है? फूफा बोलता है कुछ नहीं। तभी फिर से अनाउंसमेंट होता है कि Tonnam और फूफा को प्रिंसिपल के ऑफिस में बुलाया जा रहा है। वो दोनों मुस्कुराते हैं और चले जाते हैं। फिर तोनखाओ पीम के पास आती है और पूछती है क्या तुमने Tonnam को देखा? मैंने उसका नाम दो बार अनाउंस होता हुआ सुना। पीम बोलता है मैंने Tonnam और फूफा दोनों को नहीं देखा, मैं नहीं जानता स्कूल डायरेक्टर उन दोनों के साथ क्या करेगा। फिर तोनखाओ Tonnam को कॉल करती है और पूछती है कि वो कहाँ है और स्कूल डायरेक्टर ने क्या कहा। Tonnam बोलता है मैं फूफा के साथ स्कूल के पीछे घूम रहा हूँ। तोनखाओ पूछती है घूम रहे हो? तोनखाओ बोलता है हाँ, तुम अगर आना चाहो तो आ सकते हो। फिर Tonnam और फूफा को ग्राउंड पे दिखाया जाता है। Tonnam बोलता है मैंने अभी अभी रियलाइज किया कि क्लास स्किप करना मजेदार होता है। फूफा बोलता है बेशक तुमने ये अब जाना। Tonnam बोलता है हाँ, मैंने पहले कभी क्लास स्किप नहीं किया, लेकिन तुम अपना प्रॉमिस मत भूलना, ये लास्ट टाइम है जब मैं तुम्हें क्लास स्किप करने दे रहा हूँ। फूफा बोलता है मैं जानता हूँ। फिर बोलता है क्या तुम जानते हो पहली बार जब हम मिले थे तो तुम कितना इरिटेटिंग थे। Tonnam बोलता है तुम भी अनोइंग थे। फूफा बोलता है और अभी का क्या? Tonnam बोलता है किस बारे में? फूफा बोलता है तुमको कैसा लगता है? Tonnam बोलता है मुझे लगता है मुझे अच्छा लगता है। फूफा बोलता है अच्छा सिर्फ इतना ही? Tonnam बोलता है तुम मुझसे क्या कहलवाना चाहते हो और तुम्हें कैसा लगता है? फूफा बोलता है मुझे पसंद है। Tonnam चौंक जाता है। फिर फूफा बोलता है मुझे पसंद है कि हम दोस्त हैं। Tonnam बोलता है ओह मुझे भी ये पसंद है। फिर वहाँ पे तोनखाओ और पीम आते हैं और तोनखाओ Tonnam को मारने के लिए जाती है तो Tonnam भागने लगता है और तोनखाओ उसके पीछे भागने लगती है। फूफा ये सब देख के हंस रहा होता है। पीम बोलता है अब तुम जानते हो कि कैसे हंसते हैं? फूफा बोलता है हम्म, बहुत समय बाद मुझे अच्छी हंसी आई है। फिर सीन चेंज होता है और Tonnam को फोन पे चैटिंग करता हुआ दिखाया जाता है। तभी उसके रूम में तोनखाओ आती है तो Tonnam चौंक जाता है और तोनखाओ से बोलता है तुमने नॉक क्यों नहीं किया? तोनखाओ बोलती है मैं भूल गई, बाय the way तुम हंस क्यों रहे थे? Tonnam बोलता है कौन हंस रहा था, मैं तो अपना होमवर्क कर रहा था। तोनखाओ बोलती है सच में तुम श्योर हो? Tonnam बोलता है हाँ। तोनखाओ बोलती है क्या मैं तुम्हें कुछ पूछ सकती हूँ, क्या तुम फूफा को पसंद करते हो? Tonnam Tonnam घबरा जाता है, वो पानी पी रहा था तो उसको खांसी आ जाती है। तोनखाओ बोलती है ये बहुत स्पष्ट है। Tonnam बोलता है तुम क्या बोल रही हो, तुम क्या सोच रही हो, हम सिर्फ फ्रेंड्स हैं। तोनखाओ बोलती है सच में? तो तुमने उसके लिए इतनी लड़ाई क्यों किया और तुमने अपना scholarship भी गवा दिया। Tonnam बोलता है क्योंकि फी ने गलत किया था, तुम्हें याद नहीं हमारे पेरेंट्स क्या कहे थे, हमें अपना जीवन न्याय के साथ जीना होगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तोनखाओ बोलती है नाम, मैं जानती हूँ कि तुम उसके लिए फील करते हो, मुझे झूठ मत बोलो, मैं तुमसे ये पूछ रही हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहती हूँ। Tonnam बोलता है क्या ये कहना इतना इजी है? तोनखाओ बोलती है दूसरों के लिए ये समझना मुश्किल है, लेकिन मैं तुम्हें जन्म से देख रही हूँ, मैं कैसे नहीं जानूंगी कि तुम क्या फील करते हो, हम जुड़वा है। Tonnam बोलता है ओके। तोनखाओ बोलती है एनीवे के बारे में चिंता मत करो, प्यार में कुछ सही या गलत नहीं होता, सिर्फ अपने दिल की सुनो, मुझे लगता है मॉम और डैड समझेंगे। Tonnam बोलता है तुम्हें ऐसा लगता है? तोनखाओ बोलती है तुम्हें ट्राई करना चाहिए, सोसाइटी ऑलरेडी चेंज हो गया है, मैं तुम्हें चीयर करूंगी। Tonnam बोलता है thank you, अब जाओ यहाँ से, मुझे अपना होमवर्क करना है, और अपना फोन निकालता है। तोनखाओ बोलती है तुम श्योर हो कि तुम होमवर्क ही करोगे? Tonnam बोलता है हाँ, जाओ यहाँ से। फिर फूफा के घर का सीन दिखाया जाता है। फूफा स्कूल के लिए निकल रहा होता है। उसका फादर बोलता है तुम स्कूल जा रहे हो? फूफा बोलता है हाँ। उसका फादर बोलते हैं चलो एक साथ ब्रेकफास्ट करते हैं। फूफा बोलता है ओके, और ब्रेकफास्ट टेबल पे आके बैठता है। उसका फादर बोलता है मैंने वो क्लिप देखा, ये वही लड़का है जिसके बारे में तुमने मुझे क्लास एट में बोला था, राइट? फूफा बोलता है यस। उसका फादर बोलते हैं मुझे माफ कर दो कि मैंने तुम पे बिलीव नहीं किया, मैंने सोचा था कि तुम खुद के भूल के लिए दूसरों को ब्लेम करते हो। फूफा बोलता है it's okay dad, मैं भी माफी चाहता हूँ आपको निराश करने के लिए। उसका फादर बोलते हैं नहीं, तुमने कभी मुझे निराश नहीं किया, मैं तुम्हारा पिता हूँ, लेकिन मैं खुद के बेटे से ज्यादा दूसरों पर विश्वास किया। I am so sorry, चलो खाओ। फिर वो दोनों साथ में ब्रेकफास्ट करते हैं और फूफा बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है। फिर स्कूल में फूफा Tonnam के लिए वेट कर रहा होता है। तभी Tonnam और तोनखाओ आते हैं। तोनखाओ Tonnam से बोलती है कोई तुम्हारे लिए वेट कर रहा है, मैं जाती हूँ, और वो चली जाती है। Tonnam फूफा के पास आता है और वो दोनों साथ जा रहे होते हैं। तभी पीम वहाँ पे आता है और बोलता है मिस्टर Tonnam और मिस्टर फूफा स्कूल के सबसे पॉपुलर लोग, क्या तुम दोनों साथ में स्कूल आए हो? फूफा बोलता है क्यों, हम साथ में नहीं आ सकते? पीम बोलता है कुछ नहीं, थोड़ा अजीब लगता है तुम लोगों को साथ में देखना, या फिर तुम दोनों सच में एक दूसरे को पसंद करते हो। Tonnam बोलता है ये सब हमें ऐसे क्यों देख रहे हैं? पीम बोलता है शायद ये फी के लिए है, उसे दूसरे स्कूल में ट्रांसफर कर दिया गया है, वो ये प्रेशर नहीं ले पा रहा था। बहुत लोग उसे इंसल्ट कर रहे थे और सब उसके अच्छे ग्रेड्स के बारे में भी पूछ रहे थे। फूफा बोलता है, फी ने अपना सबक सीख लिया। Tonnam बोलता है अच्छा है, वो फिर से ऐसा नहीं करेगा। पीम बोलता है, और वो क्लिप जो तुमने ऑनलाइन पोस्ट किया था वो बहुत लोगों ने शेयर किया। हमारे स्कूल डायरेक्टर को भी दूसरे स्कूल में शिफ्ट कर दिया गया है। फूफा बोलता है, चीटर्स को पनिशमेंट मिलना चाहिए, वो इसके लायक है। फिर क्लासरूम का सीन दिखाया जाता है। टीचर क्लास में आती है और बोलती है, क्योंकि कमोल पब ने अपने अनुचित बिहेवियर के लिए अपना scholarship खो दिया है, हम अभी नए क्लास लीडर के लिए वोट करेंगे। तब फूफा बोलता है, मेरा वोट Tonnam के लिए है। और एक एक करके सभी स्टूडेंट Tonnam को वोट करता है और Tonnam फिर से क्लास लीडर बन जाता है और ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। तो गाइस, 7 Projects के 3 BL कपल्स में से आप लोगों का फेवरेट कपल कौन सा है? मेरा फेवरेट कपल तो बॉन प्रेम है। आप लोग बताइए कि आप लोगों का फेवरेट कौन सा है। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। See you guys.